तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पत्र लेखन सीखने वाले हैं। जी हाँ बिल्कुल, जब मैं आप लोगों को उर्दू में पत्र यानी कि खत लिखना बता रही थी ना, तो आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आया था कि हिंदी में भी पत्र लेखन बता दीजिए, जो कि आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछा जाता है। हर साल बोर्ड एग्जाम में पत्र लिखने को आता ही आता है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है, और वो भी नहीं तो पाँच नंबर का। तो इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को हंड्रेड परसेंट सही तरीका बताने वाली हूँ पत्र लेखन का। जो भी आप लोगों के माइंड में पत्र लेखन से रिलेटेड डाउट है, अभी तक आप लोगों के माइंड में पत्र लिखने से रिलेटेड जो भी डाउट है, जो भी कंफ्यूजन है, आज के इस वीडियो में हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाने वाला है। सारा डाउट हंड्रेड परसेंट आउट हो जाने वाला है। क्या है हंड्रेड परसेंट सही तरीका पत्र लिखने का, किस तरह एग्जाम में पत्र लिखें कि एग्जामिनर फुल मार्क्स दे दे, एक नंबर भी ना काटे, ये हंड्रेड परसेंट सही, आसान और एकदम ईजी ट्रिक बताने वाली हूँ। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। But before begin the video, let me remind you that if you are new here on my channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon. और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, चारों तरफ शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं। Let's go to start. पत्र, जिसको आप लोग जानते हैं, उर्दू में कहा जाता है ख़त और इंग्लिश में कहा जाता है लेटर, और पत्र को चिट्ठी भी कहा जाता है। और जिस तरह उर्दू में ख़त लिखने को खुतूत निगारी कहते हैं, इंग्लिश में लेटर राइटिंग कहते हैं, उसी तरह हिंदी में पत्र लिखने को पत्र लेखन कहते हैं। और आप लोग ये भी जानते हैं कि पत्र दो प्रकार का होता है, एक अनौपचारिक पत्र और एक औपचारिक पत्र। अब यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिए, अनौपचारिक पत्र वैसे पत्र को कहते हैं जो अपने रिश्तेदारों, सगे संबंधियों के पास लिखे जाते हैं, जैसे कि मम्मी पापा, दादा दादी, काका काकी, मौसा मौसी, बड़ा भाई बड़ी बहन, मतलब रिश्तेदारों और सगे संबंधियों के पास जो पत्र लिखे जाते हैं उसे हम अनौपचारिक पत्र कहते हैं। ठीक है। और औपचारिक पत्र किसे कहते हैं? वैसे पत्र जो प्राइवेट या फिर सरकारी विभाग में लिखे जाते हैं, जैसे कि स्कूल के प्रधानाध्यापक या फिर प्रिंसिपल के पास पत्र लिखा जाता है ना, अब वो स्कूल सरकारी हो या फिर प्राइवेट, स्वास्थ्य विभाग में लिखे जाते हैं, बिजली विभाग में लिखे जाते हैं, फूड कंट्रोलर, एडिटर, संपादक वगैरह के पास लिखा जाता है। यानी कि जो पत्र प्राइवेट या फिर सरकारी विभाग में लिखे जाते हैं उस पत्र को कहा जाता है औपचारिक पत्र। और औपचारिक पत्र के अंतर्गत ही आता है आवेदन पत्र यानी कि एप्लीकेशन पेपर और शिकायती पत्र। अब आप लोगों के एग्जाम में अनौपचारिक पत्र और औपचारिक पत्र दोनों पत्र लिखने के लिए बोलता है। आप लोग क्वेश्चन पेपर में देखे भी होंगे, अथवा में कर कर देता है, एक अनौपचारिक और एक औपचारिक, दोनों में से आप लोगों को कोई एक लिखना रहता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को अनौपचारिक पत्र लिखना बता दूंगी कि कैसे अपने सगे संबंधी और रिश्तेदारों के पास पत्र लिखें कि आपके लिखे हुए पत्र को देखते के साथ ही एग्जामिनर फुल मार्क्स दे दे। फिर इसके अगले वीडियो में मैं आप लोगों को औपचारिक पत्र लिखना बता दूंगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी जो हम लोग अनौपचारिक पत्र सीखने वाले हैं, ये मैं आप लोगों को एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रही हूँ। आप लोग एग्ज़ाम में कैसे लिखे कि फुल मार्क्स मिल जाए, उस पॉइंट ऑफ व्यू से बता रही हूँ। रियल में तो आप लोग को किसी के पास पत्र लिखना ही नहीं है ना, अभी के ज़माने में किसी को भी आप पत्र लिखते हुए देखेंगे? कोई नहीं लिखता है अभी के ज़माने में पत्र। हाँ, आवेदन पत्र लिखा जाता है तो वो तो चला जाएगा आप लोग औपचारिक पत्र में, जो कि मैं अगले वीडियो में बता दूंगी। लेकिन किसी इंसान को अपने रिश्तेदारों या फिर सगे संबंधियों के पास पत्र लिखते हुए अभी के ज़माने में आप लोग देख सकते हैं? बिल्कुल नहीं, सब कुछ खत्म हो चुका है। अनौपचारिक पत्र का ये जो सिस्टम है ना, पूरी तरीके से ठप हो चुका है। पहले के ज़माने में लिखा जाता और बहुत ही ज़्यादा आदर और सम्मान के साथ लिखा जाता था। बेटा अपने पिताजी के पास पत्र लिखता था, बहुत ही रिस्पेक्ट झलकता था कि, कि पिताजी मुझे इतने रुपए की ज़रूरत है, दो हज़ार, तीन हज़ार, ढाई हज़ार या फिर दो सौ, तीन सौ, मुझे इतने रुपए की ज़रूरत है, ये काम के लिए आप इतना रुपये भेजने की कृपा करें। मतलब बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट। और पहले के ज़माने में लोगों के बीच बहुत ज़्यादा आदर सम्मान भी था, लेकिन अभी देखिए डिजिटल इंडिया होने के साथ साथ रिस्पेक्ट में भी काफ़ी परिवर्तन हुआ है। अभी जो है ना, बेटा अपने पिताजी के पास डायरेक्ट कॉल करके बोलता है, पापा मुझे दो हज़ार रुपये चाहिए, दोस्तों के साथ पार्टी करनी है। और वही हाल लड़कियों का भी, और इनफैक्ट सभी लोगों का काफ़ी रिस्पेक्ट में परिवर्तन हुआ है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर समझते हैं, हम लोग एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि एग्ज़ामिनर जो कॉपी चेक करता है ना, वो आपके लिखे हुए पत्र का स्टार्टिंग और लास्ट बहुत ही ध्यान से देखता है। आप स्टार्टिंग कैसे किए हैं और एंड कैसे किए हैं, तो यहीं पर ध्यान देने वाली बात है। आप लोग का स्टार्टिंग और एंड और पूरा पत्र ही ज़बरदस्त होना चाहिए। तो चलिए मैं समझाती हूँ स्टार्टिंग कैसे करना है और लास्ट, पहले यहाँ पर समझ लीजिए, क्योंकि स्टार्टिंग आप लोग का अच्छा होना चाहिए और लास्ट एंड भी अच्छा होना चाहिए। स्टार्टिंग में जिस भी व्यक्ति के पास आप लोग पत्र लिख रहे हैं उसका नाम किस तरह ले, मतलब किस तरह नाम लेकर संबोधित करें, तो संबोधन कैसे करना है, अभिवादन कैसे करना है, यानी कि प्रणाम, सलाम, नमस्कार वगैरह कैसे करना है, और समापन कैसे करना है एंड लास्ट में जाकर, ये पहले समझ लीजिए। ये समझ गए तो समझिए कि आप लोग फिफ्टी परसेंट आधा समझ गए, और फिर बोर्ड मिटाकर मैं आगे आधा बता दूंगी, पूरे कंप्लीट आप लोग समझ जाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो आप लोग जिसके पास पत्र लिख रहे हैं, मान लीजिए आप अपने माता जी के पास लिख रहे हैं, अपनी माँ के पास, तो संबोधन कैसे करेंगे, नाम लेकर संबोधित किया जाता है ना। तो अगर माता जी है तो लिखेंगे आप लोग पूज्या, याद रखना है पूज्या, पूज्या माँ या फिर पूज्या माता जी, ठीक है, पूज्य माँ या फिर पूज्य माता जी नाम लोग नाम लेकर संबोधित कर देंगे। अब ये कहाँ पर लिखना है, किस तरह संबोधन करना है, किधर अभिवादन करना है और किधर डेट वगैरह पता वगैरह लिखा जाता है, ये मैं आप लोग को बताऊंगी। पहले समझ लीजिए कि किसके लिए किस तरह संबोधन होगा और अभिवादन होगा। तो माता जी के लिए संबोधन आप लोग कैसे करेंगे, पूज्य, पूज्य माता जी या फिर पूज्य माँ, और अभिवादन यानी कि नमस्कार प्रणाम कैसे करेंगे, तो सिंपली सादर प्रणाम कर देंगे, ठीक है, या फिर चरण कमलों में सादर प्रणाम भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद से समापन यानी कि एंड कैसे करेंगे, तो आपका आज्ञाकारी पुत्र, अगर आप लोग पुत्र हैं तो लिख दीजिएगा आपका आज्ञाकारी पुत्र, पुत्री है तो पुत्री, या फिर सिंपली आप लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि आपका पुत्र, आज्ञाकारी नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका पुत्र या फिर आपकी पुत्री, ठीक है, ये समझ में आ गया। अब पिताजी हैं तो पिताजी को कैसे संबोधित करेंगे, माताजी को तो पूज्य माताजी या फिर पूज्य माँ से संबोधित कर दिए। अब पिताजी हैं तो इनके लिए आप लोग इनके लिए संबोधन है पूजनीय, यानी कि पूजनीय पिताजी या फिर पूजनीय पिताश्री, ठीक है। पूजनीय याद रखना है, माता पिता जो है ना पूजा के समान होते हैं ना, पूजा करने के समान, तो इसीलिए पूज्य लगाया जाता है। तो पिता, पूजनीय पिताजी हो गया। उसके बाद से अभिवादन कैसे करेंगे, तो चरण कमलों में सादर प्रणाम। थोड़ा पिताजी रिस्ट्रिक्ट होते हैं ना, डांटते फटकारते हैं, तो इनके लिए थोड़ा मतलब ज़्यादा रिस्पेक्ट झलकना चाहिए पत्र में, तो इसीलिए लिख दीजिएगा पूजनीय पिताजी चरण कमलों में सादर प्रणाम, ठीक है। कहाँ लिखना है मैं आप लोगों को बताऊंगी, टेंशन फ्री रहिए। और उसके बाद से समापन कैसे करना है, तो पिताजी के आप क्या लगते हैं, पुत्र लगते हैं कि पुत्री लगते हैं, वही लिख देना है यहाँ पर। अगर पुत्र हैं तो आपका आज्ञाकारी पुत्र, और पुत्री है तो पुत्री, आपका पुत्र या फिर आपकी पुत्री, ठीक है। आज्ञाकारी भी लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आज्ञाकारी लिख देंगे तो और भी अच्छा है, ज़्यादा रिस्पेक्ट दिखाई देगा, है ना। और उसके बाद से अब आते हैं भाई या फिर बहन। भाई या फिर बहन के पास अगर आप लोग पत्र लिख रहे हैं तो संबोधन होगा प्रिय से, प्रिय भाई या फिर प्रिय दीदी। देखिए अगर आप लोग बड़े हैं, अपने छोटे भाई या फिर छोटी बहन के पास पत्र लिख रहे हैं तो संबोधन करेंगे प्रिय भाई या फिर प्रिय बहन, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग छोटे हैं और बड़े भाई के पास पत्र लिख रहे हैं तब, या फिर बड़ी बड़ी बहन के पास पत्र लिख रहे हैं तब किस तरह संबोधित करेंगे, प्रिय दीदी या फिर प्रिय भाई, इस तरह आप लोगों को मतलब प्रिय रहेगा, भाई हो या फिर बहन हो, ठीक है। अभिवादन कैसे करना है, तो सादर प्रणाम या फिर नमस्कार, दोनों में जो आप लोगों को अच्छा लगे वो लिख सकते हैं अभिवादन में, सादर प्रणाम या फिर नमस्कार। और समापन कैसे करना है, आप भाई हैं तो लिख दीजिए आपका भाई, अगर आप बहन हैं तो लिख दीजिए लास्ट में आपकी बहन, ठीक है। आ जाइए अब मित्र, आपके दोस्त हैं, बेस्ट फ्रेंड, या फिर नॉर्मली सिर्फ दोस्त ही है, सहेली ही है, तो कोई दिक्कत नहीं है, इसका भी संबोधन होगा प्रिय से ही। यहाँ पर भी क्या रहेगा, प्रिय ही रहेगा, प्रिय मित्र, प्रिय दोस्त, प्रिय सहेली, ठीक है। तो प्रिय करके आप लोग संबोधित कर देंगे। अभिवादन कैसे करेंगे, नमस्कार नहीं तो नमस्ते, बस इन दोनों में से देख लीजिए जो आपको अच्छा लगे वही लिखिएगा। नमस्कार लिख दीजिए, नहीं तो नमस्ते लिखिए। और लास्ट में समापन कैसे होगा, तुम्हारा मित्र या फिर तुम्हारी सहेली। सिंपली आगे बढ़ते हैं। अपने से, और देखिए अपने से छोटों को भी अगर आप लोगों को पत्र लिखना है ना तो प्रिय ही लगाएंगे, ठीक है। और उसके बाद से अब अगर बात आती है अपने से बड़ों को, यानी कि अपने से बड़ों को अगर पत्र लिखना हो तो कैसे संबोधित करेंगे, तो संबोधन है माननीय या फिर आदरणीय। मान लीजिए आपसे बड़े हैं चाचा जी, चाचा जी के पास लिखना है तो माननीय चाचा जी या फिर आदरणीय चाचा जी, ठीक है। तो इस तरह माननीय नहीं तो आदरणीय, दोनों में जो आप लोगों को अच्छा लगे वो लिख सकते हैं संबोधन में, ठीक है। माननीय मौसा जी या फिर आदरणीय मौसा जी, तो अपने से बड़ों को अगर पत्र लिखना है तो संबोधन में माननीय या फिर आदरणीय आप लोग लिख सकते हैं। और अभिवादन में कैसे, तो अभिवादन में ढेर सारा ऑप्शन है आपके पास। सादर प्रणाम भी लिख सकते हैं, सादर नमस्कार भी लिख सकते हैं, नमस्ते भी लिख सकते हैं, चरण स्पर्श भी लिख सकते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ मिटक गया है, नमस्कार, यहाँ पर नमस्कार भी लिख सकते हैं, ठीक है। सादर प्रणाम, सादर नमस्कार, नमस्ते, चरण स्पर्श या फिर नमस्कार, इन सभी में से जो भी आपको अच्छा लगे वो लिख सकते हैं अभिवादन में।
और उसके बाद से आपको क्या करना है, समापन में सिर्फ नॉर्मली आपका लिख देंगे, अगर आप लोग लड़की हैं तो आपकी लिख देंगे, इतना ही में काम चल जाएगा। अपने से बड़ों के पास पत्र लिख रहे हैं ना, तो लास्ट में जाकर समापन में सिर्फ आपका लिखकर और नाम लिख देना है, या फिर आपकी लिखकर हो गया, बस बात ख़त्म। नहीं तो अगर आप रिस्पेक्ट देना ही चाहते हैं तो लिख दीजिए आपका आज्ञाकारी, इस तरह आपका आज्ञाकारी, यहाँ पर आज्ञाकारी मिटक चुका है, ठीक है, मुझसे ही मिटक गया, बट कोई दिक्कत नहीं है। आपका नहीं तो आपकी लिख दीजिए, अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो रिस्पेक्ट देना चाहते हैं तो लिख दीजिए आपका आज्ञाकारी, तो इस तरह हो जाएगा। I think आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि किसको किस तरह संबोधन करें, अभिवादन करें और समापन करें। अब किधर पता, डेट वगैरह लिखा जाता है, किधर संबोधित किया जाता है, अभिवादित किस तरह समापन किया जाता है, ये हर एक चीज़ आप लोगों को अब मैं बोर्ड मिटाकर समझाती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग आगे एक एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। आपके स्क्रीन पर एक क्वेश्चन शो हो रहा है, जरा इसको पढ़िए तो। देखिए क्वेश्चन है कि अपने पिताजी के पास एक पत्र लिखिए जिसमें आपने अपने वर्ग में प्रथम स्थान प्राप्त किया है, इसकी जानकारी दे। क्वेश्चन आप लोगों को दिख गया होगा और आप लोग बहुत ज़्यादा समझदार हैं भी, आप लोग समझ भी चुके होंगे कि ये पत्र किसके पास लिखना है, तो अपने पिताजी के पास लिखना है। और इसी क्वेश्चन का आंसर मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ। इसी को एग्जाम्पल लेकर हम लोग समझेंगे कि आप लोग अपने एग्जाम में किस तरह पत्र लिखेंगे। अब ज़रूरी नहीं है कि सवाल यही पूछ दे आप लोगों के एग्जाम में, कोई दूसरा भी सवाल पूछ सकता है और किसी के पास भी पत्र लिखने के लिए बोल सकता है। अपने माता जी के पास, पिताजी के पास, बड़ा भाई, बड़ी बहन, छोटा भाई, छोटी बहन, दोस्त, मित्र, या फिर खाला खालू, दादा दादी, मौसा मौसी, काका काकी, किसी के पास भी बोल सकता है और किसी भी मुद्दे पर, किसी भी टॉपिक पर। तो चाहे जिसके पास भी बोल दे पत्र लिखने के लिए, चाहे जिस भी मुद्दे पर, जिस भी टॉपिक पर बोल दे, आप लोग आसानी से पत्र लिख सकते हैं। बस आप हमारी बात को ध्यान से सुने और समझें। देखिए, कभी भी आप लोग एग्ज़ाम में पत्र लिखना स्टार्ट करें ना, तो पेज के आधे हिस्से से पत्र लिखना कभी भी स्टार्ट मत कीजिएगा, ये गलत तरीका है। बहुत सारे स्टूडेंट को मैं देखी हूँ कि किसी दूसरे क्वेश्चन का आंसर लिखना स्टार्ट करते हैं और पेज के आधे हिस्से तक उस क्वेश्चन का आंसर ख़त्म हो जाता है, तो फिर आधे हिस्से से ही वो वहीं से पत्र लिखना स्टार्ट कर देते हैं, जबकि आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। वो जो बचा हुआ आधा पेज है ना, आधा हिस्सा, उसमें किसी दूसरे क्वेश्चन का आंसर लिख दीजिए, लेकिन जब पत्र लिखना आप लोग स्टार्ट करें ना, तो कोई एक नया पेज, एक फ्रेश पेज और ऊपर से आप लोग लिखना स्टार्ट कीजिएगा। ठीक है, ये आप लोगों के लिए मतलब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। कभी भी पेज के आधे हिस्से से पत्र लिखना स्टार्ट नहीं करना है, ऊपर से एकदम एक फ्रेश पेज लेना है और ऊपर से आप लोगों को पत्र लिखना स्टार्ट करना है। अब समझते हैं कि कैसे लिखना है। सबसे पहले आप लोगों को अपने पेज के दाएं तरफ चले जाना है, यानी कि राइट हैंड साइड चले जाना है। पेज के दाएं तरफ जाने के बाद इधर साइड में पता लिखना है, यानी कि एड्रेस। किसका पता? तो खुद का पता, अपना पता लिखना है कि आप कहाँ के रहने वाले हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख दी हूँ हाजीपुर पटना, शॉर्टकट में लिखी हूँ, फुल एड्रेस नहीं लिखी हूँ और ये मेरा रियल एड्रेस भी नहीं है। तो यहाँ पर आप लोगों को पता लिखना है और फुल एड्रेस लिखना है, यहाँ तक कि आप लोगों को अपना पिन कोड भी डाल देना है। एड्रेस लिख लेने के बाद एक लाइन नीचे चले आना है और डेट लिखना है। जिस दिन आप लोग पत्र लिख रहे हैं ना उस दिन का डेट डाल देना है। जैसे कि मैं डाल दी हूँ सोलह एक दो हज़ार तेईस। आप लोग अगर एग्जाम में बैठ कर लिख रहे हैं ना पत्र तो कोई भी डेट डाल सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो सोलह एक दो हज़ार तेईस लिख दिए, यानी कि पता और डेट लिख देने के बाद पेज के राइट हैंड साइड यानी कि दाएं तरफ पता और डेट लिख देने के बाद आप लोगों को फिर से एक लाइन नीचे चले आना है। जहाँ पर डेट डाले हैं ना उसी के ठीक एक लाइन नीचे आकर और फिर आप लोगों को बाएं तरफ आना है। ध्यान रहे, बहुत सारे स्टूडेंट को मैं देखी हूँ कि पेज के दाएं तरफ तो चले जाते हैं, राइट हैंड साइड चले जाते हैं, पता और डेट लिख देते हैं, लेकिन जहाँ पर पता और डेट लिखे रहते हैं ना उसी के ठीक बाएं तरफ आ जाते हैं और यहाँ पर वो यहाँ से वो लिखना स्टार्ट करते हैं, जबकि आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। जहाँ पर पता और डेट डाले हैं ना उसी के ठीक एक लाइन नीचे चले आना है और एक लाइन नीचे चले आने के बाद अब वहाँ से आप लोग को बाएं तरफ आना है इधर। अब आ गए बाएं तरफ इधर, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड। अब लेफ्ट हैंड साइड यानी कि बाएं तरफ आने के बाद आप लोगों को संबोधित करना है। जिसके पास आप लोग पत्र लिख रहे हैं ना उसका नाम लेना है, संबोधन करना है। तो हम लोग अभी ये पत्र किसके पास लिख रहे हैं? तो पिताजी के पास पत्र लिख रहे हैं। तो क्या रहेगा, किस तरह कि, किस नाम से आप लोग संबोधित करेंगे? तो मैं आप लोग को बताई थी ना कि अगर पिताजी रहेंगे तो क्या लिखना है, पूजनीय, ठीक है। तो क्या आप लोग नाम रखकर संबोधित करेंगे पिताजी को? तो पूजनीय पिताजी, क्योंकि पिताजी जो है ना पूजा के समान होते हैं, इसीलिए पूजनीय पिताजी। और उसके बाद से ये देख रहे हैं एक्सक्लेमेशन मार्क, इसको देना आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप लोग किसी दूसरे के पास पत्र लिख रहे हैं, मान लीजिए अपने दीदी के पास, तो दीदी के लिए यानी कि बड़ी बहन के लिए क्या रहेगा, संबोधन प्रिय ही रहेगा, तो प्रिय दीदी और फिर एक्सक्लेमेशन मार्क। अगर माँ के पास लिख रहे हैं तो पूज्य माँ, माँ के लिए क्या संबोधन था मैं आप लोग को बताई थी ना, पूज्या, तो पूज्य माँ। या फिर अगर आप अपने आ, किसी मान लीजिए बड़े भाई के पास लिख रहे हैं तो प्रिय भाई और उसके बाद से एक्सक्लेमेशन मार्क। तो यहाँ पर आप लोगों को संबोधित करना है, ठीक है। जहाँ पर पता और डेट लिखे है ना उसी के एक लाइन नीचे आकर बाएं तरफ चले जाना है और संबोधित करना है, संबोधन करना है। तो हम लोग संबोधन कर दिए, पूजनीय पिताजी लिख दिए और एक्सक्लेमेशन मार्क दे दिए। अब ठीक इसी के एक लाइन नीचे चले आना है और अब आप लोग को अभिवादन करना है, चरण कमलों में सादर प्रणाम। और फिर ये पूर्ण विराम आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है देना, ये पूर्ण विराम ज़रूर दीजिएगा, ठीक है, पूर्ण विराम, ठीक है। चरण कमलों में सादर प्रणाम लिख दिए, ये हो गया अभिवादन।
अब आगे बढ़िए, इतना स्पेस छोड़ देने के बाद आप लोगों को यहाँ से लिखना स्टार्ट करना है। और ध्यान दीजिए यहाँ पर, यहाँ से लेकर यहाँ तक मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक जितने भी शब्दों को लिखी हूँ ना मैं, इसको याद कर लीजिए। इसको हर पत्र में आप लोग लिख सकते हैं, चाहे आप किसी के पास भी पत्र क्यों ना लिख रहे हो, अपने पिताजी के पास, माताजी के पास, बड़ा भाई, बड़ी बहन, या फिर अपने मित्र के पास, अपने खाला के पास, मौसा मौसी, काका काकी, दादा दादी, किसी के पास भी क्यों ना लिख रहे हो, यहाँ से लेकर यहाँ तक याद कर लीजिएगा। स्टार्टिंग यहीं रखिएगा, बहुत ही अच्छा स्टार्टिंग है। देख लीजिए, मैं आप लोगों को पढ़कर बता दे रही हूँ। इतना स्पेस छोड़ने के बाद आप लोगों को लिखना है कि मैं ईश्वर की असीम अनुकृपा से सानंद एवं स्वस्थ रहकर विधाध्ययन में रत हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ एवं सानंद होंगे। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि मैं ईश्वर की असीम अनुकृपा से सानंद एवं स्वस्थ रहकर विधाध्ययन में रत हूँ, यानी कि मैं ईश्वर भगवान गॉड की कृपा से सानंद यानी कि खुश और स्वस्थ रहकर विधाध्ययन यानी कि पढ़ाई लिखाई में रत हूँ, मग्न हूँ, और आशा करता हूँ या फिर आशा करती हूँ, अगर आप लोग लड़की हैं तो आशा करती हूँ, ठीक है, आशा करती हूँ कि आप भी स्वस्थ एवं सानंद होंगे, आप भी खुश और स्वस्थ होंगे। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लोग याद कर लीजिए। मान लीजिए अगर आप लोग को माता जी के पास लिखना रहता तो यहाँ पर आ जाता पूज्य माँ, और चरण कमलों में सादर प्रणाम भी लिख सकते थे, और आप लोग सिर्फ सादर प्रणाम भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत। सादर प्रणाम लिखने के बाद फिर से वही वाला बात यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख देना है आप लोग को। स्टार्टिंग यही रखिएगा। देखिए स्टार्टिंग बहुत अच्छा होना चाहिए। मैं ईश्वर की असीम अनुकृपा से सानंद एवं स्वस्थ रहकर विधाध्ययन में रत हूँ, आशा करता हूँ या फिर आशा करती हूँ कि आप भी स्वस्थ एवं सानंद होंगे। देख रहे हैं स्टार्टिंग कितना ज़बरदस्त है। अगर इस तरह से आप लोग स्टार्टिंग करते हैं ना तो समझिए कि एग्जामिनर कॉपी चेक करने वाला आप पर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाने वाला है, बहुत ज़्यादा खुश होकर एक भी नंबर नहीं काटेगा, पूरा का पूरा फुल मार्क्स देगा आप लोगों को। तो स्टार्टिंग इसी तरह रखिएगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक याद कर लीजिए, चाहे किसी के पास भी पत्र क्यों ना लिखना हो, आप लोग यहाँ से लेकर यहाँ तक स्टार्टिंग में लिख दीजिएगा। और उसके बाद से अब आप लोग को क्या करना है, देखिए उसके बाद ये ब्लू कलर के मार्कर से लिखा गया है, यानी कि ये जितना भी शब्दों को मैं ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ये टॉपिक चेंज होने पर चेंज होता रहेगा। अभी हम लोगों का टॉपिक क्या है, अभी हम लोगों का टॉपिक है, मैं ये पत्र अपने पिताजी के पास क्यों लिखी हूँ, इसलिए कि मैं अपने वर्ग में, अपने क्लास में प्रथम स्थान प्राप्त की हूँ, इसी की जानकारी पत्र में देना है। तो हम लोग का टॉपिक अभी जानकारी देना है किस चीज़ का, तो अपने वर्ग में प्रथम स्थान प्राप्त की हूँ, इसी चीज़ की जानकारी इस पत्र में देना है अपने पिताजी को। तो हम लोग का टॉपिक अभी ये है। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से मैं लिखी हूँ कि आगे समाचार यह है कि मेरे दसवीं वर्ग का परीक्षा फल घोषित हो गया है। यानी कि आगे समाचार यह है कि मेरे दसवीं वर्ग यानी कि टेंथ क्लास का परीक्षा फल यानी कि रिजल्ट जो है वो घोषित हो गया है और मैं नब्बे प्रतिशत अंक प्राप्त कर, यानी कि मैं नाइन्टी परसेंट अंक प्राप्त कर सिर्फ प्रथम स्थान ही नहीं बल्कि अपने वर्ग में भी प्रथम स्थान प्राप्त किया हूँ या फिर की हूँ। मुझे अपने आप में बहुत आनंद आ रहा है। उम्मीद करता हूँ या फिर उम्मीद करती हूँ कि आप भी यह समाचार पढ़कर आनंदित होंगे। माँ और सभी लोगों को भी यह भी, एक मिनट, माँ और सभी लोगों को माँ और सभी लोग भी यह सुनकर प्रसन्न होंगे, यानी कि माँ और घर परिवार के सभी लोग, जितने भी लोग हैं, सभी लोग यह समाचार सुनकर प्रसन्न होंगे, खुश तो होंगे ही ना, क्योंकि 90% अंक प्राप्त किए हैं। मैं कितना बढ़ा चढ़ा कर लिखी हूँ ना, 90% अंक प्राप्त कर सिर्फ प्रथम स्थान ही नहीं, अपने वर्ग में, अपने क्लास में प्रथम स्थान प्राप्त किया। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक कितने अच्छे तरीके से शब्दों को सजा कर लिखा गया है और पिताजी को जानकारी दे दी गई है कि मैं अपने वर्ग में, अपने क्लास में प्रथम स्थान प्राप्त की हूँ। इसी तरह आप लोगों को भी शब्दों को सजा कर लिखना है। ध्यान रहे यहाँ पर आप लोगों को अपने शब्दों में लिखना है, अपने बातों को अपने हिसाब से रखना है, तो आप लोग अच्छे शब्दों का यूज़ करें। जब आप लोग यहाँ पर लिख दें अपने टॉपिक को, जिस भी टॉपिक पर आप लोग पत्र लिख रहे हैं, जब आप लोग लिख दें तो लास्ट में चले आना है और लास्ट में आप लोग देख सकते हैं इतना स्पेस छोड़कर मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ, यानी कि ये जितने भी शब्दों को मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ये हर पत्र में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी पत्र क्यों ना लिख रहे हो, अपने मौसा मौसी, काका काकी, बड़ा भाई, बड़ी बहन, किसी के पास भी लास्ट में ये लिखना ज़रूरी है। क्या है ये, ज़रा पढ़िए। पूज्य माँ एवं परिवार के सभी बड़ों को चरण स्पर्श तथा छोटों को प्यार भरा आशीर्वाद, ये लिखना ज़रूरी होता है। पूज्य माँ एवं परिवार के सभी बड़ों को चरण स्पर्श, यानी कि पैर स्पर्श किया जाता है ना, तो वो कर देना है। और उसके बाद से छोटों को प्यार भरा आशीर्वाद, परिवार में छोटे बच्चे भी होते हैं तो उनको आशीर्वाद दे देना है। इस तरह जब आप लोग लास्ट में लिख दें तब आप लोग को क्या करना है, पत्र का समापन करना है, यानी कि एंड करना है। तो पत्र को समाप्त करने के लिए आप लोग को पत्र यानी कि पेज के फिर से अब दाएं तरफ चले जाना है, अब नीचे जाना है, पेज के दाएं तरफ यहाँ पर नीचे। यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को क्या करना है, आप जिसके पास पत्र लिखे हैं उसके आप क्या लगते हैं वो लिखना है यहाँ पर। अभी मैं ये पत्र पिताजी को लिखी हूँ तो पिताजी की मैं क्या लगती हूँ, पुत्री लगती हूँ, बेटी लगती हूँ, तो यहाँ पर मैं लिख सकती हूँ आपकी प्यारी पुत्री या फिर आपकी पुत्री या फिर आपकी बेटी, किसी मतलब तीनों में से कोई भी लिख सकती हूँ। यहाँ पर नॉर्मली आपको समझाने के लिए लिख दी हूँ आपका पुत्र, अगर आप लोग पुत्र हैं तो लिख दीजिएगा आपका आज्ञाकारी पुत्र या फिर आपका बेटा या फिर आपका पुत्र, सिंपली लिख सकते हैं, ठीक है। और नीचे ध्यान रहे, नीचे नाम नहीं लिखना है। देखिए यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन रहता है कि मैं नाम लिखूँ कि ना लिखूँ, तो यहाँ पर मैं बता दूँ कि अगर आप लोग एग्जाम में बैठ कर लिख रहे हैं ना पत्र, तो नाम लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर मेरा सजेशन आप लोग मानेंगे तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप लोग नाम ना लिखें। नाम की जगह जिस तरह मैं लिख दी हूँ क ख ग, यही लिख दीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग नाम लिखते हैं ना तो नंबर कटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो क्या ज़रूरी है बेकार में रिस्क लेना, आप लोग नाम ही मत लिखिए, नाम की जगह क ख ग लिख दीजिए, हो गया, बस बात ख़त्म, ठीक है। तो जिसके पास आप लोग पत्र लिख रहे हैं उसके आप लोग क्या लगते हैं वो लिख देना है। जैसे कि मान लीजिए आप लोग दीदी के पास पत्र लिखे रहते तो प्रिय दीदी लिखकर और लास्ट में क्या लगते, अगर आप लोग भाई हैं तो आपका प्यारा भाई या फिर आपका भाई, अगर बहन है तो आपकी प्यारी बहन या फिर आपकी बहन लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे नाम नहीं लिखना है, क ख ग लिख देना है नाम की जगह, ठीक है। उसके बाद से अभी समाप्त नहीं हुआ है, लास्ट अभी पॉइंट बाकी है।
जहाँ पर आप लोग लिखे हैं आपका आज्ञाकारी पुत्र, या फिर लास्ट में जहाँ पर आप लोग समापन किए हैं ना, इसी के ठीक बाएं तरफ फिर से आ जाना है आप लोगों को, ठीक इसी के बाएं तरफ आ जाना है और लिखना है पता। पता लिखकर इसी तरह आप लोगों को डैश दे देना है। फिर इसी के सामने एक लाइन नीचे आकर आप लोगों को पता लिखना है। अब यहाँ पर किसका पता लिखना है, यहाँ पर तो आप लोग अपना पता लिख दिए, अब यहाँ पर बाएं तरफ जिसके पास आप लोग पत्र लिखे हैं ना उसका पता लिखना है, वो कहाँ का रहने वाला है। तो देखिए मेरे पिताजी कहाँ के रहने वाले हैं, प्रताप नगर आगरा उत्तर प्रदेश, जो कि रियल मेरा एड्रेस, मेरे पिताजी का एड्रेस नहीं है, मैं आप लोग को समझाने के लिए यहाँ पर मैं लिख दी हूँ, ठीक है। तो जिसके पास आप लोग पत्र लिख रहे हैं उसका पता आप लोग को यहाँ पर लिखना है। ध्यान रहे समापन आप लोग जहाँ पर कर रहे हैं उसी के बाएँ तरफ आ जाना है, के पास आप लोग पत्र लिख रहे हैं उसका पता लिख देना है और यहाँ पर हो जाएगा आप लोग का पत्र कंप्लीट। बस इसी रूल, इसी नियम को फॉलो करके आप लोगों को भी अपने एग्ज़ाम में पत्र लिखना है और मुझे आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आप लोगों का एक नंबर भी नहीं कटेगा, फुल मार्क्स मिल जाने वाला है। बस इस नियम को फॉलो करके लिख कर एग्ज़ाम में चले आइएगा और टेंशन फ्री रहिएगा, फुल मार्क्स आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए, कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे, रुके हुए होंगे तो फटाफट लाइक कर दीजिए और चारों तरफ शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।